नमस्कार दोस्तों, BRS SHOW में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं 3BHK Flat का एक जोड़ा। जोड़ा मतलब आपको एक ही फ्लोर पे दो 3BHK flats मिलते हैं, एक फ्रंट साइड में और एक बैक साइड में। और आप चाहें तो उन दोनों को सेपरेटली भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आप उनको कंबाइन करना चाहते हैं तो उसकी पॉसिबिलिटी भी है। लेफ्ट Car Parking के साथ में ये प्रॉपर्टी आपको मिलती है Dwarka Sector 3 से काफ़ी ज़्यादा पास में। तो यहाँ से आप नियरेस्ट मेट्रो देखेंगे तो आपको नवादा भी काफ़ी ज़्यादा नियर पड़ेगा। बाकी अगर आप द्वारका साइड निकलते हैं तो आपको काफ़ी ईजिली द्वारका साइड में एक्सेसिबिलिटी मिल जाती है। ये प्रॉपर्टी के अंदर वेंटिलेशन बढ़िया है, गली का साइज़ चौड़ा है और प्रॉपर्टी काफ़ी बढ़िया कंडीशन में है और प्राइस भी बड़ा रीज़नेबल सा हम आपके लिए लेके आए हैं। तो आइए आपको दिखाना शुरू करते हैं ये वाली प्रॉपर्टी। आप इस पर किसी भी एनबीएफसी द्वारा लोन करा सकते हैं। 80 टू 90% तक की लोन पॉसिबिलिटी इन प्रॉपर्टीज़ पे होती है, बशर्ते आपकी जो प्रोफाइल है वो अलाउ करें। आइए दिखाना शुरू करते हैं आपको ये फ्लैट, PARKING और पूरे फ्लोर का लेआउट। मैं आपको एक फ्लैट का लेआउट दिखा दूंगा, बाकी दूसरा जो है बिल्कुल सिमिलर है, तो दो दो अगर हम दिखाएंगे तो वीडियो हो जाएगी लंबी। तो आइए दिखाना शुरू करते हैं, बाकी विजिट में हम आपको दोनों फ्लैट्स विजिट करा सकते हैं। हमारी लोकेशन को जाना जाता है इस पूरे एरिया में गुलाब बाग के नाम से, श्रीचंद पार्क, मनसाराम पार्क, ये सारे नाम हैं जो ये लाइन से जुड़े हुए हैं नवादा मेट्रो स्टेशन के आसपास। यहाँ पे रोड्स की चौड़ाई आपके सामने है, चौड़े रोड हैं, हरियाली पे ध्यान दिया गया है, सीवर प्रॉपर वर्किंग है, साफ़ सुथरा रोड है। और ये जो एग्जैक्ट एरिया है ये पड़ता है हमारा जो एनएसयूटी कॉलेज है उसकी जो बाउंड्रीज से सटा हुआ इलाका है, ये वो इलाका है। अभी आपने कुछ दिन पहले हमारे चैनल पे एक 2BHK Flat देखा होगा जिसके छत से बहुत ब्यूटीफुल ग्रीन व्यू आ रहा था, तो ये उसी लोकेशन का फ्लैट है। आइए अब मैं आपको फ्लैट दिखाता हूँ, PARKING दिखाता हूँ और सब कुछ अंदर से कैसा दिखता है वो बताते हैं। रोड का साइज़ भी पूरा 20 फीट है और जो हमारा गेट है उसका साइज़ भी 20 फीट है। PARKING पूरी गहरी है, साफ़ सुथरी PARKING बना रखी है यहाँ पे। और PARKING में किसी भी तरह का अदर कंस्ट्रक्शन नहीं है, कोई दुकान नहीं, कोई बच्चा फ्लैट नहीं है। यहाँ पे सबकी सेपरेट मोटर्स लगी हुई हैं मीठे पानी के लिए और सेफ्टी सिक्योरिटी वाइज काफ़ी अच्छे से सही सही जगहों पे सीसीटीवी कैमरास को इंस्टॉल कर दिया गया है, तो उससे PARKING में लगी हुई गाड़ी या बाइक के ऊपर कोई भी हाथ पैर मारने की कोशिश नहीं करेगा। और थोड़ा आगे आते हैं आप तो PARKING में वेंटिलेशन बढ़िया मिल जाएगी क्योंकि पीछे भी 10 फीट की गली है, उस तरफ भी एक गेट खुलता है तो क्रॉस वेंटिलेशन है इस PARKING में। नीचे पत्थर का काम हो रखा है, रोड लेवल से ऊपर है ये PARKING. और इसके अंदर जो LIFT है ये भी प्रॉपर है, फंक्शनल है। बाकी आप चाहें इस LIFT को यूज़ करना तो कर सकते हैं। हमारी जो प्रॉपर्टी है वो है ठीक हमारे सिर्फ PARKING के ऊपर वाले फ्लैट की, तो यहाँ से आप इस LIFT को लेकर या फिर हमारे स्टेयरकेस को लेकर जा सकते हैं। मैं चलूँगा स्टेयरकेस को लेकर।
सो, ये हमारा फ्लोर है जिसमें आप LIFT लेकर आ सकते हैं। PARKING के ठीक ऊपर वाला, हमें इसको फर्स्ट फ्लोर कहना आता है और फर्स्ट फ्लोर की प्रॉपर्टी है ये, और इसी फ्लोर पे हमारे दोनों फ्लैट्स हैं। एक बार इस तरफ आएँ, मैं आपसे यहाँ से घुमा के दिखा देता हूँ। सो, जहाँ पे हमारे LIFT और उसके सामने वाला जो डोर है, यही हमारा सेकंड फ्लैट है। तो ये आमने सामने फ्लैट्स हैं। इस फ्लैट से उस फ्लैट के बीच में अगर आप डिस्टेंस देखते हैं तो ये अप्रॉक्सीमेटली थर्टीन फीट, तेरह फीट का डिफरेंस मिलेगा आपको दोनों फ्लैट्स के बीच में, स्टेयरकेस और हमारी LIFT के बाद। ये हमारा फ्लैट का लेआउट है। इस फ्लैट को आप देख लीजिए, बिल्कुल यही सिमिलर फ्लैट हमारा वो वाला फ्लैट है। तो आपको दोनों के लेआउट में कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा। जिस तरह से इसमें लिविंग हॉल है, एंटर करते ही उसमें सबसे पहले आपको लिविंग हॉल मिलेगा और उसके बाद बचे हुए तीन रूम्स मिलेंगे। अगर आपको ये वाली जो प्रॉपर्टी है लेकर रेंट आउट करनी है तो आप सेपरेटली से रेंट आउट कर सकते हैं। लेकर आप इसे क्लब करना चाहते हैं तो आप इसे क्लब भी कर सकते हैं। एक ही फ्लोर पे कई बार हमने ऐसी रिक्वायरमेंट देखी है कि एक ही फैमिली के मेंबर्स को दो फ्लैट चाहिए होते हैं आमने सामने, तो ये दोनों तरह की पॉसिबिलिटी को सर्व करता है। आप जैसा भी चाहें इसको लेकर बना सकते हैं। अब मैं आपको लेआउट बता देता हूँ। दो रूम्स हमारे फ्रंट साइड में हैं जो हमारी बालकनी से अटैच हैं। उसके बाद ये हमारा लिविंग हॉल है, पीछे की ओर किचन, एंड यहाँ पे आपका बेडरूम नंबर थ्री है। साइज़ दस फीट आपको ऐसे मिलेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको ये मिल जाएगा दस। तो दस बाय दस का आप लिविंग एरिया इसके अंदर मान के चलिए। और इसके अंदर आपको डेकोरेशन अभी काफ़ी ज़्यादा दिख रही होगी। रिसेंटली अभी बर्थडे मनाया गया है तो इस वजह से थोड़ी ज़्यादा डेकोरेशन है, बट ये आप रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे टीवी पैनल है, एक ठीक सी हाइट पे ऊंचा बनाया गया है थोड़ा। फिर आते हैं अगर हमारे किचन पोर्शन को देखते हैं तो किचन हमारा कुछ ऐसा दिखता है जिसके अंदर आपको पूरा काम करा हुआ मिलेगा, पूरा SS work and wooden work सब कुछ करा हुआ, chimney and everything is installed. Size देखते हैं तो यहाँ से लेकर यहाँ तक सात फीट का साइज़ है और ऐसे आप इसको देखते हैं तो ये आपका सात, सात बाय सात का हमारा किचन आ जाता है। इसके बाद हमारे रूम्स में चलते हैं तो ये हमारा फर्स्ट रूम है जिसके अंदर आपको मिल जाता है कुछ ऐसा सा काम। और ये वाला जो पूरा रूम है इसमें साइज़ जो हमें मिलता है यहाँ से वहाँ तक अगर मैं देखता हूँ तो ग्यारह फीट और यहाँ से यहाँ तक देखता हूँ तो ये हमें मिल जाता है पूरा सवा दस फीट। तो ये इसका साइज़ है सवा दस बाय ग्यारह। और ये हमारा बेड लगने के बाद में इधर भी चलने फिरने का स्पेस है, इधर भी स्पेस है। इसमें आपको ड्रेसिंग का अरेंजमेंट इधर मिल जाएगा। बाकी फ्लैट पे पेंट एंड ऑल बढ़िया हो रखा है। एसी इन्होंने इस वाली वॉल पे लगाया हुआ है। वेंटिलेशन नेचुरली कहाँ से मिलेगी? हमारी बालकनी से कनेक्टेड ये वाली विंडो है और ये ऊपर भी विंडो है। आप चाहें तो इस वाली वेंटिलेशन को एज इट इज़ इसी फॉर्मेट में यूज़ कर सकते हैं।
बाथरूम का साइज़ देखते हैं तो आप सात बाय चार का वॉशरूम है, जिसके अंदर आपको आपका गीज़र एंड वेंटिलेशन काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। यहाँ से मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे लास्ट बेडरूम, सॉरी हमारे बचे हुए दो बेडरूम्स में, क्योंकि ये थ्री बी एच के प्रॉपर्टी है। तो आइए आपको सबसे पहले ये वाला दिखा देते हैं और लास्ट में दिखाते हैं हमारा मास्टर बेडरूम। इस वाले रूम के अंदर मैं ज़्यादा उछल कूद नहीं मचाऊँगा, आप देख लीजिए। ये वाला रूम जो है हमें 10 फीट ऐसे मिलता है और 10 फीट ऐसे मिलता है। अब हमारे इस रूम से जो हमारी अदर प्रॉपर्टी है वो इस दरवाजे से कनेक्ट होती है। अगर आप चाहते हैं इस दरवाजे को ओपन करना तो ओपन करते ही आपकी जो पूरी प्रॉपर्टी है will become a six B H K flat. And अगर आप इसे क्लोज रखते हैं तो ये आपके डिफरेंट डिफरेंट एक तरह से दो अलग अलग थ्री बी एच के हो जाएंगे। तो यही एक इसके अंदर सबसे बड़ा यूएसपी है और बेनिफिट है, इसीलिए आपने हमारे थंबनेल पे देखा था सिक्स बी एच के फ्लैट। तो ये सिक्स बी एच के इस तरह से बन सकता है। सो आपने देखा काफ़ी बढ़िया कंसेप्ट है ये, और इस कंसेप्ट के चलते आपको जो दोनों प्रॉपर्टीज़ हैं उनको कंबाइन करके यूज़ करने में बहुत बढ़िया मज़ा आएगा। और अगर आप एनी टाइम एक फ़्लैट को रेंट आउट करना चाहते हैं तो उसकी पॉसिबिलिटी भी है। तो ये हो जाता है एक बढ़िया कंसेप्ट। आप चाहें तो अपने घर के फ्लैट्स या फिर अपने घर के साथ भी कुछ ऐसा कर सकते हैं। आइए मैं आपको एक बार साइज़ दिखा देता हूँ इस हमारे कॉमन वॉशरूम का। कॉमन वॉशरूम का जो साइज़ है वो सात फीट बाय चार फीट के साइज़ में मिलता है। आपने गौर किया होगा जो जनरली हमारे जो थ्री बी एच के फ्लैट्स होते हैं उनके अंदर ये वाला जो साइज़ है वो थोड़ा सा कम मिलता है। यहाँ पे साइज़ आपको अच्छा मिल रहा है। प्रॉपर्टी को बहुत प्यार से सजा के संवार के रखा गया है। इस रूम को ज़्यादातर सामान और कपड़े रखने के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक तरह से वर्क स्टेशन यहाँ पे बना रखा है इन्होंने। तो आपकी मर्जी है, आप इसे रूम के तौर पे यूज़ कीजिए चाहे वर्क स्टेशन के तौर पे। नंबर्स में साइज़ देखते हैं तो ऐसे आपको मिलेगा नौ फीट और ऐसे आपको ये मिल जाएगा पूरा दस फीट। तो ये नौ बाय दस का रूम नंबर थ्री है हमारा। वेंटिलेशन बहुत अच्छी है इस वाले रूम में। और आ जाइए एक बार बाहर दिखा देते हैं आपको, आइए सामने आइए। सो दोस्तों ये है आपकी बालकनी। इसके अंदर बालकनी की जो लंबाई है वहाँ से लेकर यहाँ तक आपको पूरी मिलती है दस फीट, और ऐसे चौड़ाई देखते हैं तो मिलता है नीचे पत्थरों पे तीन फीट और ऊपर से देखते हैं तो यहाँ से यहाँ तक चार फीट। ये इसकी पूरी बालकनी है। और रोड का जो साइज़ है हमारा complete twenty feets wide. Measuring tape लेकर नाप सकते हैं, इंची टेप लेकर नाप लीजिए, पूरा एग्जैक्ट वही साइज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ। आते हैं अब इसको समराइज़ करते हैं वीडियो को। सो आपने देखा कि एक सिक्स बी एच के प्रॉपर्टी कैसे ये बन सकती है, और अगर आप इसको थ्री बी एच के के तौर पे यूज़ करना चाहते हैं तो भी आप कैसे कर सकते हैं दो थ्री बी एच के कंबाइन करके। अब आपकी कॉल है, आप इसको क्या बनाना चाहते हैं। इसके अंदर दोनों पॉसिबिलिटीज़ हैं। सेकंड बढ़िया चीज़ ये है कि इसमें आपको जो कनेक्टिविटी मिलती है वो Dwarka Sector 3 साइड की भी मिलती है और नवादा मेट्रो स्टेशन साइड की भी मिलती है। Dwarka Sector 3 ज़्यादा पास पड़ता है यहाँ से। दिल्ली पब्लिक स्कूल की दूरी देखेंगे तो हार्डली शायद वन किलोमीटर के डिस्टेंस पे आपको द्वारका का दिल्ली पब्लिक स्कूल सेक्टर 3 वाला मिल जाएगा, और नवादा मेट्रो स्टेशन यहाँ से लगभग 1.5 किलोमीटर्स के डिस्टेंस पे है।
इस लोकेशन पे फ्लैट लेने का बेनिफिट आपको ये मिल जाता है कि गुड़गांव में अगर आप काम करते हैं या साउथ दिल्ली में आप काम करते हैं तो उस तरफ से एंट्री और एग्जिट पॉइंट आपको बिना ट्रैफिक में फंसे यहाँ तक पहुँचने के लिए रास्ता मिल जाएगा। Loanable प्रॉपर्टी है और अच्छे प्राइस पे आपको मिल रही है। रीसेल होने के बावजूद इसके अंदर आपको कोई खास काम नहीं कराना। PARKING कंडीशन बहुत अच्छी है, स्पेशियस PARKING है। तो ये सारे के सारे जो बेनिफिट्स हैं आपको इस प्रॉपर्टी में मिल जाते हैं। अगर आप नया फ्लैट लेने जाते हैं तो इस साइज़ का नया फ्लैट काफ़ी एक्सपेंसिव मिलता है मार्केट में। यहाँ पे आपको इतनी सारी फ्लेक्सिबिलिटीज़ के साथ में इतना बढ़िया ऑप्शन मिल पा रहा है। इसका कोड यहाँ पे प्लेस कर दिया है और नंबर्स नीचे हमने लिख दिए हैं। आइए इसे बुक कीजिए, देखिए। नवरात्रि की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं हमारी तरफ से। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में।